sardiyon के सबसे सेहतमंद laddoo methi ke laddoo आज हम बनाने जा रहे हैं। ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं, स्किन के लिए, बालों के लिए, हड्डियों के लिए बहुत अच्छे होते हैं ये। तो सर्दियों में इन्हें एक बार ज़रूर बनाएं। चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इन्हें कैसे बनाना है। सबसे पहले इसकी जो शुरुआत है वो सुबह से ही हो जाती है मेथी दाने को पीसकर भिगोने की। तो यहाँ पर मैंने 100 ग्राम मेथी दाना लिया है, कपड़े से पोंछकर इसे साफ़ कर लिया है। इसे हम पीस लेंगे। पीसने के बाद इसे किसी बोल में निकाल लेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे गरम दूध। गरम दूध में इसे भिगोना होता है, तो आप करीब आधा लीटर दूध ले लीजिए। इसमें 300 से 400 एम एल दूध लग जाता है। थोड़ा-थोड़ा सा गरम दूध इसमें डालेंगे और मिक्स करते रहेंगे। जितना भी ये मेथी दाना है ये दूध में भीग जाना चाहिए, इतना ध्यान रखना है। 4 घंटे के लिए रेस्ट करने देंगे। अब यहाँ पर तीन साढ़े तीन घंटे बाद हमने दोबारा काम शुरू किया है। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम मूंग की दाल ली है, जिसे बहुत अच्छे से धो लिया है। उसके बाद 10-15 मिनट के लिए हम इसे छलनी में रख लेंगे ताकि इसका पानी निकल जाए और ये थोड़ी सी सूख जाए। अब जब तक ये सूख रही है तब तक हम आगे बढ़ते हैं और बाकी की तैयारियां करते हैं। यहाँ पर ले लिया है पैन, जिसमें मैं ले रही हूँ आधा कप फॉक्सनट, जिसे मखाना भी कहा जाता है, कुछ फूल मखाने भी कहते हैं कुछ लोग इसे। तो लो से मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। 1 से 2 मिनट के अंदर अंदर ये क्रिस्पी हो जाएंगे, इस तरीके से टूटने लग जाएंगे। जब ये ऐसे टूटने लग जाएं उस टाइम पर हम इन्हें बाहर निकाल देंगे और साइड में रख देंगे। इसी तरीके से हम बाकी की चीज़ें भी रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है मिक्स सीड्स। एक पैकेट आता है मिक्स सीड्स का, जिसमें जितने भी सीड्स होते हैं, जितने भी बीज होते हैं, फ्लेक्स सीड्स हो गया, अ, इसके अलावा सनफ्लावर सीड्स, मेलन सीड्स, ये सब मिक्स होकर आता है। ड्राई फ्रूट की शॉप पर मिल जाएगा आपको। तो ये आप ले लीजिए, चाहे तो अलग-अलग सीड्स भी ले सकते हैं। इसे भी लो से मीडियम फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए हम भूनेंगे। जैसे ये चटकने लग जाएंगे इन्हें भी हम बाहर निकाल देंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है नारियल का गोला, जो आधा कप लिया है मैंने, और इसे भी कुछ सेकंड्स के लिए, 10-20 सेकंड के लिए हम रोस्ट करेंगे। कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का हल्का सा हमें इसे भून लेना है। जैसे ये हो जाएगा इसे भी हम बाहर निकाल देंगे। ध्यान रखिएगा जो सूखा नारियल का गोला आता है वो मैंने कद्दूकस करके लिया है, आप चाहें तो पैकेट वाला भी ले सकते हैं। अब सेम पैन में एक बड़ा चम्मच घी का डाल दिया है। जैसे ही घी गर्म होगा इसमें मैंने एक चौथाई कप काजू लिया है। काजू बहुत जल्दी भुन जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, 10-20 सेकंड में ही इनका कलर चेंज हो जाएगा। जैसे ही कलर चेंज हो जाएगा इन्हें हम बाहर निकाल देंगे।
सेम घी में हम डाल देंगे अखरोट। आधा कप मैंने अखरोट का लिया है, इसे भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 20 से 30 सेकंड में अखरोट जो है वो कलर चेंज करने लग जाएंगे और उसके बाद हम इसे बाहर निकाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स आपको जितने पसंद हो आप उतने लीजिए, जो आपके पास अवेलेबल हो आप उतना लीजिए। चीज़ें आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर बादाम लिया है आधा कप। बादाम को एक से दो मिनट के अंदर अंदर आप देखेंगे फूलने भी लग जाएंगे, चटकने भी लग जाएंगे। उस टाइम पर इन्हें बाहर निकाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स को पूरी तरीके से ठंडा करेंगे। सेम पैन में देखिए दस पंद्रह मिनट हो चुके हैं। जो दाल हमने रखी हुई थी सुखाने के लिए वो काफ़ी हद तक ड्राई हो चुकी है। दाल को बिना घी के मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे। दाल को हमें तब तक चलाना है जब तक इसका मॉइस्चर पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाता। स्टार्टिंग में हल्की हल्की सी चिपकेगी, लेकिन बाद में ये देखिए ऐसे खिली खिली हो जाएगी, रंग भी हल्का हल्का सा चेंज हो जाएगा। तो बस हमें इस टाइम तक ही दाल को भूनना है। जैसे ये हो जाएगा दाल को भी हम अलग से किसी प्लेट या बोल में निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेम पैन में मैं ले रही हूँ दो चम्मच घी, क्योंकि मैंने सुबह ही मेथी को भिगो दिया था, तो इस दो चम्मच घी में मेथी को हम भूनेंगे, क्योंकि चार घंटे हो चुके हैं, मेथी बहुत अच्छे से फूल गई है। मेथी को इस तरीके से तोड़ते रहिए चम्मच से और उसके बाद पैन में डालिए। फ्लेम को लो से मीडियम पर रखेंगे, चम्मच से मेथी को तोड़ते रहेंगे। स्टार्टिंग का एक मिनट हो सकता है आपको मेथी भूनने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, क्योंकि ये थोड़ी टाइट हो जाती है फूलने के बाद में, लेकिन एक मिनट के बाद जैसे ही मेथी गर्म होगी तो ये काफ़ी हल्की हो जाएगी, आपको भूनने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी। जितनी भी ये गुठलियाँ बन रही हैं वो तोड़ते रहना है। मेथी का कलर डार्क ब्राउन कलर का हो जाएगा, इस पर एक शाइन सी आ जाएगी, बस तब तक ही हमें इसे भूनना है। इसमें लगभग लगभग पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा। जैसे ये हो जाएगा मेथी को हम बाहर निकाल देंगे और साइड में रख देंगे। सारी चीज़ें हमने भून ली है। जो दाल है वो ठंडी हो गई है, तो चलिए दाल को हम पीस लेते हैं और दाल का आटा बना लेते हैं। दाल का आटा वैसे मार्केट में भी मिलता है, आप चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन मैंने सब कुछ घर में ही किया है। दाल का आटा तैयार है, इसे अलग से हमने प्लेट में निकाल दिया है। अब इसे साइड में रख देंगे। अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स भून कर रखे थे, सबसे पहले नारियल हम डाल रहे हैं ब्लेंडिंग जार में, और नारियल के साथ साथ यहाँ पर मैं ले रही हूँ ड्राई फ्रूट्स भी, चाहें तो एक साथ डाल दीजिए ब्लेंडिंग जार में, चाहें तो आधा आधा करके डालिए। अब ये आपके ऊपर है, चाहें तो दरदरा पीस लीजिए, चाहें तो पूरा पाउडर बना लीजिए, ये टोटली आपका चॉइस है। थोड़ा थोड़ा करके ड्राई फ्रूट्स को मैंने ब्लेंडिंग जार में डाला है और ये देखिए मैंने इसे दरदरा पीस कर तैयार किया है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। सेम पैन में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप घी, क्योंकि जो दाल का आटा हमने तैयार किया है उसे भूनना अभी बाकी है। फ्लेम को रखेंगे लो से मीडियम पर। घी जैसे ही गर्म हो जाएगा, जो दाल का आटा है, मूंग दाल का आटा, वो हम डाल देंगे घी में और लो से मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार हम चलाते रहेंगे। हमें इसे बढ़िया तरीके से भूनना है। शुरुआत में ये जो आटा है वो घी को पी जाएगा, आपको लगेगा कि ये थोड़ा सा ड्राई है, लेकिन पाँच मिनट के अंदर अंदर आप देखेंगे कि ये जो घी है वो रिलीज़ कर देगा और इसके साथ साथ इसका जो रंग है वो भी हल्का सुनहरा हो जाएगा। जैसे इसका कलर हल्का हल्का सा ब्राउन होने लग जाएगा, बस उस टाइम तक ही हमें इसे भूनना है। उस टाइम पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर ब्लेंडिंग जार में ले लेंगे गोंद, जिसे एडिबल गम भी कहते हैं। करीब 50 ग्राम मैंने लिया है, उसे पीस कर पाउडर बना दिया है। इस गोंद के पाउडर को मिला देंगे हम दाल में और बहुत अच्छे से भूनेंगे। तब तक चलाएंगे लगातार जब तक गोंद के चटकने की आवाज़ बंद नहीं हो जाती, और इसमें आप मान लीजिए दो मिनट का समय लग जाएगा। दो मिनट के अंदर अंदर गोंद भी भुन जाएगा, दाल हमने भून ही ली है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ कढ़ाई ले ली है क्योंकि सामान है हमारे पास में बहुत ज़्यादा। कढ़ाई में डाला है एक बड़ा चम्मच घी और घी में हम डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच पॉपी सीड्स, जिसे पोस्त दाना या खसखस भी कहा जाता है। इसके साथ ही आठ से दस काली मिर्च के दाने मैंने कूट कर लिए हैं। दो बड़े चम्मच कमर कस के लिए हैं, इससे कमर दर्द में बहुत आराम मिलता है। इसे कुछ सेकंड्स के लिए भूनेंगे, उसके बाद इसमें डाल देंगे आधा किलो गुड़ यानी 500 ग्राम जैगरी और इसे लगातार चलाते हुए मेल्ट करेंगे, पिघलाएंगे। फ्लेम एकदम लो पर रहना चाहिए, इस बात का आपको ख़ास ख्याल रखना है, फ्लेम बढ़ानी नहीं है। जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाएगा, गैस को हम बंद कर देंगे। बंद गैस में ही हम यहाँ पर डालेंगे भुनी हुई मेथी। सबसे पहले हमें मेथी को डालना है और फटाफट से मिक्स करना है। गैस बंद करने के बाद जो भी प्रोसेस हम करेंगे वो हमें जल्दी जल्दी करना होगा। तो बस जैसे ही मेथी जो है वो एक बार अच्छे से मिक्स हो जाएगी, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे भुना हुआ आटा, जो मूंग दाल का आटा और गोंद हमने भून कर रखी थी वो हम इसमें डाल देंगे और दोबारा हम इसे बहुत बढ़िया तरीके से मिक्स कर देंगे। अब देखिए ये जो पूरा मिक्सचर है वो अगर मैं बाकी की चीज़ें डालूंगी तो कढ़ाई थोड़ी छोटी पड़ जाएगी, इसलिए ये जो मिक्सचर है वो मैंने निकाल लिया है एक परात में।
अब इसमें मैं डाल रही हूँ इलायची, 10-12 इलायची मैंने कूट कर रखी हुई थी। इसके साथ ही एक बड़ा चम्मच सौंठ का पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर जिसे कहते हैं, वो डाल रही हूँ। और जो नट्स, जो ड्राई फ्रूट्स हमने पीस कर रखे हुए हैं वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। इसके साथ ही किशमिश, 20 से 25 किशमिश मैं इसमें डाल रही हूँ। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा जल्दी जल्दी हमें इस टाइम पर अपना हाथ चलाना है, नहीं तो क्या होगा कि गुड़ जो है वो जमने लग जाएगा। जैसे ही सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी, बस हमें कुछ नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा सा जो पोर्शन है वो लेना है और उसके बाद में इसके लड्डू बांधने हैं। बहुत आराम से इसके लड्डू बन जाएंगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। चाहे तो गार्निशिंग कर सकते हैं, जैसे मैं इसे पिस्ता से गार्निश कर रही हूँ। मेथी के लड्डू बनकर तैयार हैं। इन्हें किसी भी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दीजिए। ये एक महीने तक आराम से आप खा सकते हैं। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।